असम के गवर्नर स्रिमान गुलापचन कटारिया जी, मुख्यमंत्री सिमन हमंता बिश्वा सरमा जी, केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी, देश के आरोग्य मंत्री, मन्सुक मानविया जी, डॉक्टर भार्ती पवार जी, असम सरकार के मंत्री, केशब महंता जी, यहाँ उपस्तित, मेडिकल जगत के सभी महानुभाव, अन्य महानुभाव, अलग-अलग स्थानों पर वीडियो कांफरंस से जुड़े हुए, सभी महानुभाव, और असम के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, मा कामाख्यार ये पविट्रो भुमेर परा अहमर होमु भाट्री भग्नईलोई मोर प्रुणाम, आप सभी को रोंगाले बिहु की बहुत बहुत शुब कामना हैं। इस पावन आउसर पर असम के नौर्थ इसके हेल्थ इंफ्रस्ट्रेक्टर को आज एक नई ताकत मिली है। आज नौर्थ इसको अपना पहला एम्स मिला है। और असम को तीन नए मेडिकल कॉलेज मिले हैं। आयाइटी गुहाटी के साथ मिलकर आधुनिक रिसर्च के लिए पांसो बेड़ वाले सूपर स्पेशालिटी अस्पताल का भी सलान्यास हुआ है। और असम के लाखों लाख साथियों तक आईश्मान काड पहुंचाने का काम मिशन मोड पे शुरू हुआ है। नए एम से असम के अलावा अरुनाचल प्रदेश, नागालेंड, मेगालय, मिजोराम और मनिपूर के साथियों को भी इसका बहुत लाब मिलने वाला है। आरोग्य के इन सारे प्रोजेस के लिए आप सभी को नौर्थ इसके सभी मेरे भाईयों भेहनों को बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत चुपकामना आए। भाईयों और भेहनों पिछले नव वर्षों में नौर्थ इस्ट में कनेक्टिविटी से जुड़े इंफ्रास्रेक्टर को लेकर बहुत चर्चा हुई है। आज जो भी नौर्थ इस्ट आता है तो यहां के रोड, रेल, एर्पोर्ट से जुड़े कारियों को देखकर प्रसमसा किये मिना रह नहीं सकता है। लेकिन नौर्थ इस्ट में एक और इंफ्रास्रेक्टर पर बहुत तेजी से काम हुआ है और वो है सोशल इंफ्रास्रेक्टर। यहां सिक्षा और स्वास्त की सुविधाओं का जो विस्तार हुआ है वो वाकई दोस्तों अभूत पुर्वा है। पिछले वर्ष जब मैं डिब्रुगर आया था तो असम के अनेक जिलों में मुझे एक साथ कई अस्पतालों का सिलान्यास और उद्गाडन करने का आउसर मिला था। आज एम्स और तीन मेडिकल कॉलेज आपको सौपने का मुझे सौभाग्य मिला है। बीते वर्षों में असम में डेंटल कॉलेजों की सुभीता का भी विस्तार हुआ है। इन सभी को नौर्ट इस्ट में लगातार बहतर होती रेल रोड कनेक्टिविटी से भी मदद मिल रही है। विशेश रुप से गर्भावस्ता के दोरान महिलाओं को जो समस्य आती थी वो अब दूर हुई है। इससे माता और बच्चे के जीवन पर संकट बहुत कम हुआ है। आज कल एक नई बिमारी देखने को मिल रही है। मैं देश में कहीं भी जाता हूँ, उत्तर में, दक्षिड में, नौर्थिस्ट में, पिछले नव वर्षों में हुए विकास की चर्चा करता हूँ, तो कुछ लोगों को बहुत परिशानी हो जाती है। अने देश का बहुत अहीत किया है। अरे जनता तो जनार्दन का रूप होती है। इश्वर का रूप होती है। पहले वाले क्रेडिट के भूखे थे। इसलिए नौर्थ इस उन्हें दूर लगता था। एक पराये पन का भाव उन्होंने प्यादा कर दिया था। हम तो सेवा भाव से, आपके सेवक होने की भावना से, समर्पन भाव से आपकी सेवा करते रहते हैं। इसलिए नौर्थ इस हमें दूर भी नहीं लगता और अपने पन का भाव भी कभी भी कम नहीं होता है। मुझे कुशी है कि आज नौर्थ इस्ट में लोगों ने विकास की बागडोर आगे बढ़ कर खुद संभाल ली है। वो नौर्थ इस्ट के विकास से भारत के विकास के मंत्र को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। विकास के इस नए अंदुलन में केंद्र सरकार एक दोस्त बनकर, एक सेवक बनकर, एक साथी बनकर सभी रज्जों के साथ काम कर रही है। आज का ये आयोजन भी इसी का एक जीता जागता उदारण है। साथियों, दसकों तक हमारा पुर्वोत्तर कई और चुनोत्यों से जूजता रहा है। जब किसी सेक्टर में परिवारबाद, छेत्रबाद, ब्रस्टाचार और अस्थिर्ता की राजनिती हावी होती है, तब विकात होना असंभव हो जाता है। और यही हमारे हेल्थ केर सिस्टिम के साथ हुआ, दिल्ली में जो एम्स हैं, वो पचास के दसक में बना था। देश के कौने कौने से लोग आकर दिल्ली एम्स में हिलाज कराते थे। लेकिन दसकों तक किसी ने ये नहीं सोचा कि देश के दूसरे हिस्सों में भी एम्स खोलने चाहिए। अटल जी की जब सरकार थी, तो उन्होंने पहली बार इसके लिए प्रयास शुरू किये थे। लेकिन उनकी सरकार जाने के बाद फिर सब शब का ठब पड़ गया। जो एम्स खोले भी गए, वहाँ व्यवस्ताएं खस्ता हाल ही रही। 2014 के बार हमने इस सारी कमियों को दूर किया। हमने बीते बर्षों में 15 नए एंद पर काम शुरू किया। 15 इन में से अगी अधिकतर में इलाज और पड़ाई दोनों सुविदा शुरू हो चुकी है। एंद गुवाटी भी इस बात का उदारण है कि हमारी सरकार जो संकल पर लेती है उसे सिद्ध करके भी दिखाती है। यह असम की जनता का प्यार है जो मुझे बार बार यहां खींच के लिए आता है। शिला न्यास के समय भी आपके प्यार ने मुझे यहां बुला लिया और आज लोकारपन के समय भी आपका प्यार बढ़ चड़ करके और वो भी बिहू के पवित्र समय यहां मुझे आने का आउसर मिल गया। यह आपका प्यार ही है साथियों पहले की सरकारों की नीतियों की वज़े से हमारे हां डॉक्टरों और दूसरे मेडिकल प्रोफेशनल की बहुत कमी रही है। यह कमी भारत में क्वालिटी हेल्थ सर्विस के सामने बहुत बड़ी दिवार थी। इसलिए बीते नव वर्षों में हमारी सरकार ने मेडिकल इंफ्रास्रक्चर और मेडिकल प्रोफेशनल बढ़ाने पर बड़े स्तर पर काम किया है। 2014 से पहले दस सामों में करीब 1500 मेडिकल कॉलेजी बने थे। पिछले नव वर्षों में हमारी सरकार में करीब 300 नए मेडिकल कॉलेज बने थे। पिछले नव वर्षों में देश में MBBS सीटे भी दो गुनी बढ़कर एक लाग से अधिक हो चुकी है। पिछले नव वर्षों में देश में मेडिकल की PG सीटों में भी 110 प्रतिशत की बढ़ोत्री हुई है। हमने मेडिकल सिख्षा के विस्तार के लिए नेशनल मेडिकल कमिशन की स्थापना किया है। पिछडे परिवारों को बैकवर्ड फैमिलीज के बच्चे डॉक्टर बन सके इसके लिए हमने आरक्षन की स्थापना का भी विस्तार किया है। दूर दराज वाले छेत्रों के बच्चे भी डॉक्टर बन सके इसलिए हमने पहली बार भारतिय भाशाओं में मेडिकल की पढ़ाई का विकल्प दिया है। इस वर्ष के बजेट में डेड़ सो से अधिक नर्सिंग कॉलेज खोलने का एलान भी किया गया है। अगर मैं नर्सिंग की बात करू यहां भी बीते नव वर्षों में मेडिकल कॉलेज की संक्या दो गुने से अधिक हो चुकी है। अभी अनेक मेडिकल कॉलेजों पर काम चल रहा है। कई नए मेडिकल कॉलेज यहां बनने जा रहे हैं। बीते नव वर्षों में नौर्थ इस्ट में मेडिकल की सीटों की संक्याफी वढ़ करका पहले के मुकाबले दो गुनी हो चुकी है बाई और बैनों आज भारत में हेल्ट सेक्टल में इतना काम इसलिए हो रहा है क्योंकि आप सभी देश वाश्यों ने 2014 में एक स्थीर और मजबुत सरकार बनाई भाजपा की सरकारों में नीती नियत और निष्ठा किसी स्वार से नहीं बल्कि राष्ट्र प्रथम देश वासी प्रथम इसी भावना से हमारी नीतियां तय होती है इसलिए हमने वोट बेंक के बजाए देश की जनता की मुश्किलों को कम करने पर फोकस किया हमने लक्ष बढ़ाया कि हमारी बहनों को इलाज के लिए दूर ना जाना पड़े हमने तय किया कि किसी गरीब को पैसे के अभाव में अपना इलाज न टालना पड़े हमने प्रयास किया कि हमारे गरीब परिवारों को भी घर के पास ही बहतर इलाज मिले साथियों मैं जानता हूं कि इलाज के लिए पैसे ना होना गरीब की कितनी बड़ी चिंता होती इसलिए हमारी सरकार ने पांच लाग रुपिय तक का मुप्त इलाज देने वाली आईशमान योजना शुरू की मैं जानता हूं कि महंगी दवाईयों से गरीब और मद्यमबर्ग कितना परेशान होता है इसलिए हमारी सरकार ने नव हजार से ज़्यादा जन अउसदी केंद्र खोले इन केंद्रों पर सेंकड़ों दवाईयां सस्ते में उपलब्द कराई मैं जानता हूं हाट के ऑपरेशन में घूटने के ऑपरेशन में गरीब और मद्यमबर्ग का कितना ज़्यादा खर्च हो रहा था इसलिए हमारी सरकार ने स्टैंड की कीमतों को नियंत्रित किया नी इंपलांट की कीमतों को नियंत्रित किया मैं जानता हूँ कि जब गरीब को डायलिसिस की जरुत होती है तो वो कितना परेशान होता है इसलिए हमारी सरकार ने हर जिले में मुप्त डायलिसिस वाली योजना शुरू की लाखों लोगों को इसका फायदा पहुचाया मैं जानता हूँ गंबीर बिमारी का समय से पता लगना कितना जरुरी होता है इसलिए हमारी सरकार ने देश भन में डेड़ लाख से जादा हेल्थ और वेल्नेस सेंटर खोले है वहाँ जरुरी टेश की शुविदा दी है मैं जानता हूँ कि टीबी की बिमारी कितने दसकों से गरीबों के लिए बहुत बड़ी चुनोती बड़ी हुई है इसलिए हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री टीबी मुक्त भारत योजना अभ्यान शुरू किया हमने एक बाकी दुनिया से पांच वर्थ पहले ही भारत को ट जुदंबर के परिवार को ब्रबात कर देती है इसलिए हमारी सरकार ने प्रिवेंटिफ हेल्थ केर पर फोकस किया बिमार हो ही नहीं बिमारी आये ही नहीं इस पर फोकस किया योग, आयुर्वेद, फिट इंडिया अभियान चलाकर हमने लोगों की निरंतर सहथ के प्रति जागरूत किया है साथियों, आज जब मैं सरकार की इन योजनाओं की सफलता देखता हूँ तो खुद को धन्य मानता हूँ कि गरीब की इतनी सेवा करने का परमात्मा ने और जनता जनार्दन ने मुझे आशिरवाद दिया आश्मान भारत, प्रदान मंत्री जनारों के योजना आज देश के करोडों गरीबों का बहुत बड़ा संबल बनी है बीते वर्सों में आश्मान भारत योजना ने गरीबों के 80,000 करोड रुपे खर्च होने से बचाये हैं जन अवसदी केंदरों की वज़य से गरीब और मद्यमबर के 20,000 करोड रुपे खर्च होने से बचे हैं स्टेंट और नीव इंप्लांट की कीमत कम होने से गरीब और मद्यमबर के हर साल 13,000 करोड रुपे बच रहे हैं मुक्त डायलिसिस की सुविजा से भी किजिने के गरीब मरीजों के 500 करोड रुपे से ज़्यादा खर्च होने से बचे हैं आज यहां असम के करीब एक करोड से भी ज़्यादा नागरिकों को आईश्मान भारत कार देने का भ्यान भी शुरू हुआ है इस अभ्यान से असम के लोगों को बहुत बड़ी मदद मिलने वाली हैं उनके पैसे बचने वाले हैं साथियो मैं अक्सर देश के कौने-कौने में हमारी सरकार की योजनाओं के लाभारतियों से मुलाकात करता रहता हूँ इस पें बहुत बड़ी संख्या में हमारी माताएं बेहने हमारे देश की बेटे बेटिया हमारी महलाएं शामिल होती वो मुझे बताती है कि पहले इसकी सरकारों में और अब भाजपा सरकार के समय में स्वास्त सुविधाओं में कितना बड़ा फरक आया है। हमारी माताओं बेनों को खुद को लगता है कि क्यों अपने इलाज पर घर का पैसा खर्च करवाएं। जो योजनाय शुरू की उसका बहुत बड़ा लाब हमारी माताओं बेहनों को महिलाओं की सहत को हुआ है। स्वच्छ भारत अभ्यान के तहट बने करोरो सोचाले ने महिलाओं को बहुत सारी मिमारियों से बचाया है। उजबला योजना के तहट मिले गैस उस गैस कनेक्शन से महिलाओं को जान लेवा दुएं से मुक्ति दिलाई है। जल जिवन मिशन के तहट हर गर जल आने से करोरो महिलाओं को पानी से होने वाली मिमारियों से बचा हुआ है। मिशन अंद्र धनूस ने करोरो महिलाओं का मुक्त टिका करन करके उन्हें गंबीर मिमारी से बचाया है। आईश्मान भारत योजना ने महिलाओं को अस्पताल में पांच लाग रुपिय तक की मुफ्ति इलाज का बरोसा दिया है प्रधान मंत्री मात्रों बंदरा योजना ने महिलाओं को गर्मावस्ता के दोरान आर्थिक मदद दी है रास्तिये पोशन है बियानने महिलाओं को पोश्रिक बोजन मौईया कराने में मदद की है जब सरकार सम्मेदन सिल होती है जब गरीब के प्रती सेवा की भावना होती है तो ऐसे ही काम किया जाता है साथियों हमारी सरकार भारत के हेल्थ सेक्टर का 21 सदी की आवश्यक्ता के मुताबिक आधुली करम भी कर रही है आज आईसमान भारत डिजीटल हेल्थ मिशन से देश वांचों को डिजीटल हेल्थ आईटी दी जा रही है देश भर के अस्पतालों, हेल्थ प्रोफेशनल्स को एक प्लेटफरम पर लाये जा रहा है इससे एक क्लिक पर ही देश के नागरिक का पुरा हेल्थ रिकॉर्ड उपलब्द हो जाएगा इससे अस्पतालों में इलाज की सुविदा बढ़ेगी सही डॉक्टर तक पहुंचना चरल होगा मुझे खुशी है कि इस योजना के तहत अभी तक लगवग 38 लाग 38 करोड 38 करोड डिजिटल आईडी बनाई जा चुकी है इसमें दो लाग से अधिक हेल्थ फैसिलिटी और डेट लाग से अधिक हेल्थ प्रोफेशनल बेरिफाई हो चुके है आज इस संजिवनी भी गर बैठे बैठे उप्चार का पसंदिदा माध्यम बनती जा रही है हम सुविदा का लाब देज भर के 10 करोड साथी ले चुके है इससे समय और पैसा दोनों की बचत सुनिश्चित हो रही है भाई और भेनों भारत के हेल्थ केर सिस्टिम में परिवतन का सब्चे बड़ा अधार है सबका प्रयास कोरोना के संक्रकार में भी हमने सबका प्रयास की ताकत देखी है दुनिया के सबसे बड़े सबसे तेज सबसे प्रभावी कोविड टिका करन अभियान की प्रसंसा अध्दुनिया कर रही है हमने मेडिन इंडिया वैक्षिन मड़ाई उन्हें बहुत कम जबाई के भीतर दूर दूर तक पहुचाया इसमें आशा वरकर आंग्रन वाड़ी कायर करता प्रामरी हेल्थ केर वरकर से लेकर हर्मासिटिकल सेक्टर तक के सर साथी ने शांदर काम किया है इतना बड़ा महायगन तभी सबन होता है जब सबका प्रयास हो और सबका विश्वास हो सबका प्रयास की भावना के साथ हमें आगे बढ़ना है आईए सबका प्रयास से स्वस्त भारत सम्रुद्ध भारत के मिशन को हम पूरी निष्टा से आगे बढ़ाएगे एक बार फिर एमस और मेडिकल कॉलेज के लिए असम के लोगों को मैं फिर एक बार बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और आपने जो प्यार दिखाया इतनी बड़ी तादाद में आशिरवाद देने आए आपको प्रणाम करते हुए आपका धन्यवाद करते हुए मेरी वाणी को विरान देता हूँ